हेलो दोस्तों, मैं सौरभ और मैं आज आपके समक्ष एक तब की बात प्रस्तुत करने जा रहा हूं जब श्री कृष्ण जी वृंदावन से मथुरा चले गए थे और उन्होंने उद्धव को श्री राधा रानी को समझाने हेतु भेजा था। उनका क्रोध तोड़ने, क्रोध का निस्तार करने भेजा था। तो राधा रानी जी कहती हैं, उद्धव तुम हो अति बड़ भागी, अपरस रहत स्नेह तगाते नाहिन मन अनुरागी, पुरई निपात रहत जल भीतर तारस देह न दागी, ज्यों जल मा हम तेल की गागरी बूंद न ताको लागी, प्रीति नदी में पाओ न बोरियो दृष्टि न रूप परागी, सूरदास अब लाहम भोरी गुड़ चाटी ज्यो पागी। राधा रानी उद्धव से कटु वाणी में कहती है, हे उद्धव तुम तो बहुत ही भाग्यवान हो जिसने कभी प्रेम नदी में पांव नहीं डुबोया। दृष्टि न रूप परागी, अर्थात कभी प्रेम दृष्टि में जिन्होंने नजरें नहीं मिलाई। उद्धव तुम हो अति बड़भागी, अपरस रहत स्नेह तगाते हैं, तुम स्नेह तागा से अभी तक अछूते हो। नाहिन मन अनुरागी, और तुम्हारे मन में ना ही कोई प्रेम है। ज्यों जल मा हम तेल की गागरी, जिस प्रकार जल में तेल की हंडी रखने पर भी बूंद न ताकों लागी, उस पर बूंद पानी की एक बूंद तक नहीं टिकती, उसी प्रकार जिस प्रकार तेल की हंडी पानी में रखने पे उस पर बूंद नहीं लगती, उसी प्रकार सूरदास अबलाह भोरी गुड़ चाटी जियो पागी, तुम्हारे मन भी मन में भी प्रेम प्रेम का की कोई भावना नहीं है, परंतु हम तो वो चींटी हैं जो गुड़ में लिपट कर वहीं पर अपना प्राण त्याग देती हैं। जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद दोस्तों।